हमारी चैनल GYAN vishesh को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाइए।
नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। दोस्तों, प्रकृति का खजाना अनमोल और असीमित है। इसमें अनेक ऐसी वनस्पतियाँ पाई जाती है जो चमत्कारिक गुणों से भरी होती है। ये चमत्कारिक जड़ी बूटियाँ और पेड़ पौधे हमारे आसपास में ही होते हैं, लेकिन जानकारी के अभाव के कारण हम इसके गुण और फायदे से अनजान होते हैं। ये जो ज़मीन पर फैला हुआ घास का सत्ता आप देख रहे हैं, ये कोई आम वनस्पति नहीं है। इस जगत में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो काम की न हो। कुदरत के अनमोल खजाने में ऐसी विशिष्ट प्रकार के गुणों वाली जड़ी बूटियाँ मौजूद है जिसके बारे में हमें जानकारी नहीं होती। ये जड़ी बूटियाँ मनुष्य जीवन के कई प्रकार के बीमारियों को दूर करती है। ये जड़ी बूटियाँ हमारे आसपास में भी हो सकती है, हमारे घर के आंगन में भी हो सकती है और हमारे खेत में खरपतवार के रूप में भी हो सकती है, लेकिन पहचान न होने के कारण हम इसे नहीं जान सकते। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि लाइक करने के कोई हमें पैसे नहीं मिलते। आपके लाइक करने से हमारे वीडियो का मोटिवेशन आपको जाता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे दबाने के बाद ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो अपलोड होती है तो इसकी नोटिफिकेशन आपको एक सेकंड के अंदर मिल सके। इस जड़ी बूटी का नाम है गोजीवा। संस्कृत के आयुर्वेद ग्रंथों में इसे गोजीवा, गोजी और खरपर्णी के नाम से संबोधित किया है। मराठी में इसे जंगली गोभी पाथरी से पहचानते हैं, हिंदी में गोभी कहते हैं और गुजराती में गड़जीभी तथा भोपात्री से पहचानते हैं। इसका लैटिन नाम एलिफेंटोपस स्केबर है। गोजीवा का पौधा जमीन पर छत्ते के रूप में फैलता है। इसके पत्तों का आकार गाय के जीभ के समान होता है। ये ज़्यादातर वर्षा ऋतु में सर्वत्र उत्पन्न होता है। इसके बीच में से एक डंडी निकलती है और इस पर पीले रंग के पुष्प लगते हैं। इसके किसी भी पत्ते या शाखा को तोड़ने पर पीले रंग का दूध निकलता है। इसकी प्रकृति ठंडी होती है और ये स्वाद में कड़वा, कसेला और तीखा होता है। ये एक प्रकार का शाकीय पौधा है। इसकी सब्जी बनाकर खाने से पेट के रोगों में फायदा होता है। बवासीर होने पर भी ये बहुत लाभकारी पौधा है।
ये जड़ी बूटी रक्त विकारों का शमन करती है और रक्त शुद्ध करती है। इसकी सब्जी का कुछ दिनों तक लगातार सेवन करने से रक्त शुद्ध हो जाता है। इसके पत्रों में ताम्र अधिक मात्रा में होता है, इसलिए कोई इसे ताम्रपर्णी भी कहते हैं। सफ़ेद दाग की बीमारी में इस बूटी का उपयोग करने से फायदा महसूस होता है, क्योंकि इसमें ज़्यादा मात्रा में ताम्र होता है। ये त्वचा के रंग को वापस लाने का काम करता है। दोस्तों, ये अर्श और बवासीर में ज़बरदस्त काम करती है। जिन लोगों को बवासीर की बीमारी है, बवासीर में खून आ रहा हो तो ऐसी स्थिति में इस पौधे को जड़ सहित उखाड़ ले, साफ पानी से धोकर इसके पत्तों का रस निकाले और 10 से 15 एम एल की मात्रा में सेवन करें। इसके अलावा इसे सुखाकर भी आप प्रयोग में ले सकते हैं। इस पौधे को सुखाकर काढ़ा बनाकर 20 से 30 एम एल की मात्रा में कुछ दिन लगातार पीने से बवासीर में खून आने की समस्या बंद हो जाती है। इसकी पत्तियों की सब्जी बनाकर खाने से पेट में गैस और कब्ज नहीं बनता। इसके अतिरिक्त इसका एक और भी प्रयोग है पेशाब संबंधी समस्या में। अगर किसी को पेशाब संबंधी किसी भी प्रकार की समस्या हो, पेशाब रुक रुक कर आता हो या पेशाब में किसी भी प्रकार की जलन हो रही हो तो इसका प्रयोग जरूर करें। कुछ ही दिनों में पेशाब संबंधी सारी समस्याएं दूर हो जाएगी। ये जड़ी बूटी का गुणधर्म विषनाशक होता है। इस बूटी का कुछ दिनों तक लगातार प्रयोग करने से शरीर में बढ़े हुए टॉक्सिन बाहर निकल जाते हैं और खून साफ हो जाता है। इसकी सब्जी का सेवन करने से पेट साफ रहता है और पेट की कई बीमारियां दूर होती है। अगर दांतों में किसी भी प्रकार का दर्द हो रहा हो तो इसकी जड़ों को साफ करके दांतों से चबाए, कुछ ही समय में दांतों का दर्द दूर हो जाता है। ये विषनाशक पौधा बिच्छू के जहर में भी उपयोगी होता है। बिच्छू के काटने पर इस पौधे की जड़ और इसके पत्तों को दोनों को साथ में पीसकर अच्छी तरह कल्क बनाकर उस स्थान पर लगा दे। कुछ ही समय में बिच्छू का जहर धीरे-धीरे उतरने लगता है। दोस्तों, ऐसा भी कहा जाता है इसके बारे में कि इसकी जड़ को हाथों की भुजाओं में बांधने से बिच्छू काटता नहीं। ये जड़ी बूटी खांसी में भी बहुत लाभकारी होती है। अगर किसी को खांसी की समस्या है तो इस पूरे पौधे का रस निकालकर साथ में शहद मिलाकर पिला दे। कुछ ही दिनों में खांसी की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। इस पौधे के पत्तियों में जीवाणुरोधी गुण पाए जाते हैं। अगर इस पौधे की पत्तियों का रस निकालकर या कल्क बनाकर घाव पर लगाते हैं तो घाव भी शीघ्र भरने लगते हैं। ये जड़ी बूटी बहुत चमत्कारिक है। अगर किसी को बुखार या ज्वर है तो इसकी जड़ को ले ले और इसे गले में माला की तरह पहने और इसके साथ ही इसके पत्तों का रस निकालकर 15 से 20 मिली की मात्रा में कुछ दिनों तक सेवन करें या इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर चाय की तरह पीने से भी ज्वर या बुखार उतर जाता है। ये जड़ी बूटी पेट की कब्ज को दूर करती है, शरीर की गर्मी को दूर करती है और रक्त विकारों को मिटाकर रक्त को शुद्ध करती है।